कि आप सभी लोगों का स्वागत है बाप की अदालत में चैन से सोना है तो जाब जाहिए जी हाँ आप सभी लोगों का स्वागत है बाप की अदालत में आज हम बात करने जा रहे हैं बाबा रामरहिम और हनिप्रीत के बारे में कि कैसे हनिप्रीत ने बाबा रामरहिम को चूत हनिप्रीत का भी रेप किया था इसके बाद हनिप्रीत ने बाबा राम रहीम को बरबात करने की ठान ली और बाबा राम रहीम के साथ रहने लगी और वक्त आने पर बाबा राम रहीम की ऐसी की तैसी कर दी इस पर बातीत करने के लिए हमारे साथ जुड़े वे हैं चुचु हाँ तो चूची जी इस बारे में आपका क्या विचार है हेलो जानू कैसी हो अरे घर में अकेली हो क्या हाँ तो चूचू जी आप इस वक्त पीपर है आप बाबा राम रहिम के बारे में क्या कहना चाहेंगे जानू एक निट अरे बाबा राम रहिम का जो होना था हो गया उसके चिक्कर में अपना ब्रेक अप करालू क्या हेलो अरे जानू तुम्हें नहीं करा था हाँ, हाँ थोड़ी देरे बात बात करता हूँ देखो जब जिन्दगी हो जण्ड तो क्या करे बाबा राम रहिम के कारणा में उसकी दाड़ी से भी बड़े हैं यहाँ पर साला इतने सालों में एक पटाई है और वो एक साथ इतनी सारी, कैसे? खैट, इस बात पर और अधिक विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े वे हैं, मिश्टर चड़ा जी हाँ तो मिश्टर चड़ा जी, आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? देखिए, हम तो यही कहना चाहेंगे कि बाबा राम रहिम ने जो भी किया वो अनुचित है और हनिप्रीत के बारे में हम क्या कहें? अरे, आप तो शर्मा गय है खैद, इस बात पर और अधिक विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ मजूद है पिछवाड़ा गाउं से मिश्टर सूसी लाल हाँ तो सूसी लाल जी, आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? अरे, भाई, जो भी हुआ मैं नहीं पता लेकिन बाबा, राम, रहीम के कारण हमारा धंड़ को वोट ओगे वाई कोन सा धंड़ है अरे, भाई, थूक लगाने का और भाई, मतलब पार की दुकान है थूक लगाता है, पार मनाता है तो इसी चर्चा के साथ हम आप से विदा लेते हैं तो देखते रहे हमारा चैनल श्री सिंग ट्रेंडिंग और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूरे अरे भाई तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपको ही मिले